दोस्तो कैसे हैं आप लोग? उमीद करती हूँ कि आप सभी अच्छी होंगे आज हम बात करने जा रहे हैं टीवी सीरियल और फिल्मों के जाने माने अभी नेताओं में से एक जैब हनुशाली के लाइफस्टाइल के बारे में अगर आपको जैब हनुशाली के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे कि उन्होंने अपनी पढ़ाई कहां से की आज कल वे क्या कर रहे हैं उनकी पसंदीदा चीजों के बारे में भी जानेंगे उनकी कुल संपत्ती के बारे में भी जानेंगे उनके घर और कार कलेक्शन के बारे में भी जानेंगे और लास्ट में हम उनकी कुछ अंसुनी बातों के बारे में भी बताएंगे कुल मिलाकर ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है अगर आपको जैभानुशाली अच्छा लगते हैं जैए एक अच्छे अभीनेता होने के साथ साथ एक बहतरीन होस्ट भी है जैए एक बहुत अच्छे दांसो भी है जैए ने अपने अभीने की शुरुबाद 2005 में की थी इन्होंने कसोटी जिंदगी की में अपना सबसे पहला किरदार अभीने किया था इन्होंने अपने अभिनेसे भी जादा अपनी होस्टिंग के टेलंट से लोगों का प्यार पाया है जै भानुषाली ने अपने अभिने के करियर को शुरू करने के बाद कभी अपनी जिंदगी में पीछे मुढकर नहीं देखा वे इस बार बिग बॉस में पाटिसिपेट करने जा रहे हैं सो इसको ले कर वे आजकल काफी जादा चर्चा में हैं तो आईए जानते हैं इनके जीवन की पूरी कहानी और इनकी लाइस तैरी दोस्तो इनका डियल नाम जै भानुशाली है निकनेम जै जै का चन 25 दिसंबर 1984 को एमदाबाद गुजरात में हुआ था आईए जान लेते हैं इनकी एजुकेशन के बारे में जै ने अपने स्कूल की बढ़ाई बी पी एम हाई स्कूल मुंबई से पूरी की है इड़ोंने एक मॉडल के रूप में शुरुआत की थी और फिर धीरे अभिनेता बनने का फैसला लिया था अभिने के साथ साथ इन्होंने होस्टिंग का काम भी शुरू कर दिया था और आज जै भानुशाली इंदिया के बिस्ट होस्ट में से एक माने जाते हैं अब बात करते हैं इनके फिजिकल स्टेटिस के बारे में इनकी हाइट है पाँच फीट आठ एंच वेट है पैसट किलोग्राम बाडी मेजर्मेंट अर्तिस बतिस फंद्राम इनकी आँखों का रंग गहरा बूरा है और बालों का रंग काला है नैशनेलिटी से यह एक इंडियन है और डिलीजन से हिंदू है अब बात कर लेते हैं इनकी पसंदीदा चीजों के बारे में होबी, क्रिकेट खेलना और वीडियो गेम खेलना बहुत पसंद है इनके पसंदीदा अभिनेता, अक्षे कुमार है, पसंदीदा अभिनेतरी, विपाशा बासू पसंदीदा खेल, क्रिकेट उन्हें खाने में पानी पूरी यानि गूल कपे बहुत पसंद है पसंदीदा रंग काला, पसंदीदा स्तल, लदाक आईए जान लेते हैं इनकी फैमिली के बारे में इनके माता पिता के बारे में इन्होंने कभी भी शेयर नहीं किया इनकी एक बहन है जिनका नाम हेतल भानुशाली है अब बात कर लेते हैं इनकी पोर्शनल लाइफ के बारे में जैय ने 2011 में अभी ने त्री माही विद से शादी की थी दोनोंने शादी से पहले कुछ समय तक एक दूसरे को डेट किया था जैय और माही दोनोंने मिलकर दो बच्चों को गोद लिया था जिन मेंसे एक बेटी थी जिसका नाम खुशी रखा था और एक बेटा था जिसका नाम राजवीर रखा था अगस 2019 में जैय और माही ने एक बच्चे को जनम दिया था जो एक लड़की थी उन्होंने इस बच्ची का नाम तारा रखा है अब बात करते हैं इनके करियर के बारे में जैब भानुशाली ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत वर्ष 2014 में फिल्म हेट स्टोरी से की थी हाला कि फिल्म कुछ खास नहीं रही इसके बाद जैब फिल्म में एक लीला पहेली में नजर आए इस फिल्म में उनके अपोजित सनी लेयनी नजर आई थी फिल्म ने बॉक्स ओपिस पर ठीक टाग बिजनस किया था 2009 में भानुशाली ने डांस इंडिया डांस की होस्टिंग की और जलक दिखलाजा टू में भाग लिया जिसने रियाल्टी शो में अपनी शुरुआत की फिर डांस उन नचपली पांच जीतने के बाद एक अच्छे डांसर के रूप में प्रसित है लेजर अग दिखला जा टू में उप विजएता रहे थे नचपली पांच जीतने के बाद जैने डांस इंडिया डांस एक मेठी चूरी नमबर एक और डांस के सूपर किद चैसे कई रियाल्टी शो आयो जित किये हैं जहां तक उनके पुरुसकारों की बात है 2010 में जैब हनुशाली ने बोरो प्लस गोल्ड अवार्ड में सर्व शेष्ट एंकर का पुरुसकार जीता उन्होंने 2012 में बोरो प्लस गोल्ड अवार्ड भी जीता 2009 में उन्हें पसंदिदा होस्ट के लिए जी रिष्टे पुरुसकार मिला अब बात कर लेते हैं उनके घर के बारे में जैब हनुशाली अपनी पूरी फैमिली के साथ मुंबई के एक आली शान अपार्टमेंट में रहते हैं अगर हम इनकी कार कलेक्शन के बारे में बात करें तो इनके पास BMW की एक शानदार लगजरी कार मौजूद है आईए जानते हैं इनका नेट वर्थ कितना है पूश्टी नहीं की गई है अब जान लेते हैं उनकी कुछ अंसुनी बाते जैने 2009 से दी आईडी और दी आईडी लिटल मास्टर्स के सभी एपिसोड को होस्ट किया उन्होंने अपनी पत्नी माही के साथ 2013 में नच्वलिय पांच जीता था उनकी भेन ने उन्हें मॉडिलिंग में अपनी किस्मत अजमाने का सुजाब दिया जिसमें उन्होंने शुरुआत में शंगर्ष किया लेकिन बाद में रेडिपमेल.com, मोटरोला, लेज और पेपसी जैसे विग्यापनों में लोग पे हो गए वे भगवान गनेश के बक्त है और अक्सर मुंबई में प्रसित सिद्धि विनायक मंदर जाते है वे आई पेल देखना पसंद करते हैं और राजस्तान रॉयल्स टीम्स को सपोर्ट करते हैं तो यह थी जैभानुशाली की लाइफस्टाइल वीडियो अगर आप जैभानुशाली के फैन है तो इस वीडियो को लाइफ कर दें और कमेंट बॉक्स में हमें यह जरूर बताएं कि आप अगली वीडियो में किसके लाइफस्टाइल के बारे में जानना चाहते हैं अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें